बहुत बड़ी update from UPSC, Union Public Service Commission, UPSC ESE की तरफ से ये अनाउंसमेंट हुई है आज के दिन। इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन के लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ फाइनली ऑफिशियल पीडीएफ रिलीज हो चुका है 14 सितंबर यानी आज के दिन। अगर आप यहाँ पर नोटिस पर क्लिक करते हो तो आपको डिटेल पीडीएफ यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, जहाँ पर सबसे पहले ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर सभी अप्लाई कर सकते हैं। इन टोटल कितनी वैकेंसी निकाली है ये चर्चा वाली बात होती है, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो प्रीवियस ईयर के कंपेयर में ज़्यादा है, कितनी है आगे बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो भी स्टूडेंट्स पहली बार अप्लाई कर रहे हैं तो उनके लिए कहना चाहता हूँ वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपको करना पड़ता है on the platform. And yes, online application है, ऑफलाइन एप्लीकेशन नहीं है। कब से भरना स्टार्ट कर सकते हैं? फोर्टीन सितंबर से भरना स्टार्ट कर सकते हो, यानी आज से, आज 6 पीएम से स्टार्ट होगा और फोर्थ अक्टूबर 2022 तक आप अप्लाई कर पाओगे। ठीक है, बात करते हैं यहाँ पर क्या नेगेटिव मार्किंग रहती है पेपर में। पेपर दो पार्ट में रहता है, ठीक है, प्री में दो पार्ट, मेंस भी होता है और फिर बाद में आपका इंटरव्यू होता है, तब जाकर के आपका सिलेक्शन होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल है, पेपर पैटर्न में कोई ज़्यादा बदलाव नहीं है, पीडीएफ में अंदर पूरा दिया गया है क्या रहने वाले हैं क्वेश्चन, क्या रहने वाला है मार्क्स, कितने रहेंगे सवाल और क्या रहेगा सिलेबस। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पर कि सर जी प्रीलिम जो एग्जाम है वो कब कंडक्ट किया जाएगा। आपका गेट एग्जाम के जो नेक्स्ट हफ्ता है, नेक्स्ट वीक है, उसमें कंडक्ट किया जाएगा, यानी नाइनटीन फरवरी को एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा। ठीक है, चार ब्रांचेस एलिजिबल रहते हैं हमेशा की तरह, civil, mechanical, electrical, electronics and telecommunication. In total 327 vacancy निकाली गई है। अगर आपको याद नहीं तो बता देता हूं, यहां पर ईएसई 2022 में 215 वैकेंसी थी और 2023 के अंदर 327 वैकेंसी है, तो ये ज़्यादा भी नहीं है बट अच्छी वैकेंसी है अगर प्रीवियस ईयर के कंपेयर में चेक करो तब। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। वैसे जो आपका सेंटर है एग्जामिनेशन का वो पैन इंडिया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे स्टेट्स में एलिजिबल किया गया है। और अगर बात करें एज लिमिट के बारे में तो मिनिमम 21 ईयर्स है, मैक्सिमम 30 ईयर्स कहा गया है। ठीक है, एज ऑन फर्स्ट जनवरी 2023। चलिए इसके अलावा कुछ चीज़ें, इसके अलावा पीडीएफ बहुत बड़ी है, लंबी पीडीएफ है, मैं हर एक डिटेल्स में नहीं जाना चाहूँगा। अगर आपको रिलैक्सेशन अवेल करना है उसके बारे में बताया गया है कैसे क्या रिलैक्सेशन अवेल कर सकते हो। ठीक है, और क्या क्या यहाँ पर बेनिफिट्स है वो सब सारी चीज़ें बताई गई है। मैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बता देता हूँ, दो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो सेक्शन वाइज यहाँ पर सारी चीज़ें बताई गई है, क्या रहेगा पेपर पैटर्न, कितने सवाल रहेंगे, कितने मार्क्स रहेंगे, सारा यहाँ पर बताया गया है। Stage one, stage two, stage three. Stage one के अंदर आपका एमसीक्यू रहता है, pre stage objective type question रहते हैं। स्टेज टू में मेन पेपर होता है जहां पर कन्वेंशनल टाइप क्वेश्चंस होते हैं, और स्टेज थ्री के अंदर पर्सनल टेस्ट इंटरव्यू होता है। ठीक है, तो यहाँ पर इसी के बारे में पूरा चर्चा किया गया है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो स्टेज वन प्रिलिमिनरी एग्जाम, जहां पर आपका दो सेक्शन रहेगा। सेक्शन वन जो है वो general studies and engineering aptitude है, दो घंटे आपको मिलेंगे, दो सौ मार्क मैक्सिमम रहेगा। पेपर टू जो है वो सिविल इंजीनियरिंग का, का जो अगर आप लिख रहे हो पेपर, तो जो भी कोर है आपका, अगर सिविल है तो सिविल, मैक है तो मैक, वैसे तो तीन घंटे रहेंगे, तीन सौ मार्क रहने वाला है। इन टोटल फाइव हंड्रेड मार्क्स यहाँ पर टोटल रहने वाला है। ठीक है, तो ये हो गया आपका प्री एग्जाम। अगर मेंस एग्जाम के बारे में बात करें, अगेन दो सेक्शन है। पहला section civil paper one, next civil paper two, तीन घंटा three hundred, three hours three hundred. ठीक है, ऐसे आपका सिक्स हंड्रेड का पेपर रहने वाला है। वही मैकेनिकल वालों के लिए मैकेनिकल, वही, वही अगर इलेक्ट्रिकल के लिए देखो तो इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन के लिए भी सेम है। ठीक है, तो चलिए, तो मुझे लगता है सारी चीज़ें क्लियर है। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट है, सिलेबस भी डिटेल में दिया गया है, क्या-क्या चीज़ें रहने वाली है पेपर वन पेपर टू के अंदर, जनरल स्टडीज़ के अंदर क्या-क्या है, सारा कुछ यहाँ पर दिया गया है। पीडीएफ के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप जाप करके आराम से पढ़ सकते हो। ठीक है, तो मुझे लगता है सारी चीज़ें क्लियर है। फिर भी अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो। दैट्स इट फॉर टुडे. देखो एप्लीकेशन फीस यहाँ पर टू हंड्रेड रुपीज़ है। वही अगर आप एस सी एस टी हो तो फिर उस केस में आप देख सकते हो it's free, you do not have to pay any application fees. ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Up till then take care, bye bye for now, see ya.